कॉंग्रेस के अध्यक्षपद से भले ही राहूल गांधी ने स्तीफा दे दिया हो लेकिन पार्टी के एक वरिष्ठ नेता ने खुलासा किया है जिससे साफ साबित हो रहा है कि राहूल गांधी ही अब भी पार्टी के अध्यक्ष है दरसल हाली में पार्टी के महा सचीव रह चुके जनार्दन दुवेदी ने हल्ला बोल करते हुए राहूल गांधी के इस्तीफे को आदर्स करार देते हुए बाकी वरिष्ठ नेताओं पर जमकर बरसी उन्होंने इस बात का खुलासा करते हुए कहा कि पार्टी समविधान के मुताबिक राहूल गांधी ने भले ही इस्तीफा दे दिया हो लेकिन वो अभी भी अध्यक्ष है उन्होंने कहा था कि कॉंग्रेस के समविधान कहता है कि अभी भी राहूल गांधी अध्यक्ष है फिर ये कहना कि कॉडिनेशन कमेटी की बैठक हो रही है सब फालतू बाते हैं क्योंकि अब लोग सभा चुनाव खत्म हो गए तो ऐसे में समनवे कमेटी का अस्तितु भी खत्म हो जाता है बताते चले आपको कि राहूल गांधी के स्तिफिय के बाद से अब तक पार्टी का ध्यक्ष फाइनल नहीं हो सका है और अब ऐसे में पार्टी के कई नेता ध्यक्ष को लेकर अब जल्द फैसला लेने का दबाओ पार्टी अलाकमान पर बना रहे है SPN 9 News Room की रिपोर्ट